Hi everyone, good morning, welcome back to my new blog. तो कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो मंडे का दिन है और सुबह का टाइम है, करीब छः बजने वाले हैं, पाँच दस मिनट वही बाकी होगा। तो बस मैं अभी नहा के आई हूँ, नहा धो के और तुरंत आ गई हूँ किचन में। तो चाय रख दी है मैंने और यहाँ पे भिंडी भी कट कर ली है, चाय होते होते वही भिंडी कट कर ली है, धो के रख दिया था रात को ही। रात को मैंने भिंडी की ही सब्ज़ी बनाई थी, तो उसी में से थोड़ा सा ऐसे ही रख दिया था कि सुबह जो है टिफ़िन के लिए हो जाएगा, क्योंकि तन्मय को ना भिंडी की सब्ज़ी मसाले वाली, भुजिया नहीं पसंद है बिल्कुल भी, लेकिन मसाले वाली सब्ज़ी पसंद है उसको, तो ये अक्सर करके मैं टिफ़िन में दे देती हूँ, वो अच्छे से खा लेता है। तो बस यहाँ पे सब्ज़ी डाल दी है भिंडी की और इधर जो है कुंदरू भी कट कर ले रही हूँ, तो इसको भी धो के रात को ही रख दिया था। तो जो काम मैं रात को कर सकती हूँ ना उसे रात को कर देती हूँ, जैसे भिंडी का भुजिया बनाना होता है तो वो भी मैं रात को ही कट कर लेती हूँ, लेकिन कुंदरू वगैरह है ना कि कट करके नहीं रखे जाते हैं इनको, मतलब कट किया और तुरंत बनाओ तो सही है, मतलब आधा घंटा एक घंटा इतना पहले कट कर सकते हैं, रात को मैं नहीं कट करती हूँ। तो धो के छान के रख दिया था। तो बस सब्जी कट करने के बाद कुंदरू भी डाल दिया है और दाल भी रख दिया है। तो मतलब ये सब काम किचन में हो रहा है और यहाँ पे आ गई हूँ मंदिर की सफाई करने। तो तन्मय अभी नहाने गया है, तो नहा के आकर पूजा करेगा, तो इस वजह से मैंने पहले ही ये झाड़ू और पोछा लगा दिया मंदिर में, क्यों पूजा करने के बाद ना फिर सफाई मंदिर की नहीं होती और तुरंत बाद तो नहीं करना चाहिए, और मुझे भी खाना बनाने के बाद तुरंत पूजा करनी है, तो इसी वजह से मैंने झाड़ू पोछा कर दिया। अभी बर्तन वगैरह जो हैं वो सब मैं जो है खाना पीना होने के बाद जो है धुलूँगी। तो बस यहाँ पे ये दाल और सब्ज़ी हो रही है, भिंडी वाली हो गई है, कढ़ाई रख के अभी पूड़ियाँ तल ले रही हूँ। तो हुआ क्या फिर ना कि तन्मय का क्लास जाना आज कैंसिल हो गया, कोई मैसेज वगैरह या जो भी रहा हो, तो उसका हुआ कि अब नहीं जाएगा। मूड तो मेरा बहुत ख़राब हो गया कि तुम बताए नहीं पहले, जो है नहीं जाना था, क्या था जो है मैं नहा धो के मतलब मैंने पूजा कर लिया होता उसके बाद आराम से मैं बनाई होती। ऐसे होता है ना जब जाना होता है तो बहुत जल्दबाजी होती है। मुझे पाँच दस मिनट का टाइम रहता भी है ना तो मैं सोचती हूँ कि पहले ये काम कर लूँ, कहीं लेट ना हो जाए, तो ये सारे काम निपट जाते हैं ना, तो फिर पूजा वगैरह आराम से मैं करती हूँ। उसमें फिर घबराहट या जल्दबाजी ना सही नहीं रहती है। तो फिर यही पूड़ियाँ मैंने तली और उसको दे दिया नाश्ते के लिए कि लो भाई अब टिफ़िन नहीं ले जा रहे हो तो अब नाश्ता यही कर लो, जो है अब मैंने बनाया है तो मेरा जो है मेहनत ख़राब नहीं होना चाहिए। और वो भी ना बस उसको ये था कि मैंने बताया नहीं कि नहीं जाना है, तो इस वजह से मम्मी गुस्सा होंगी, तो बस सुबह सुबह ही हाँ बना दी है ना तो दे दीजिए मैं खा लूँगा। तो बस वो सब निपटाने के बाद वही रोटी बनाई और इनको भी खाना दिया और फिर पूजा वगैरह किया और अभी यहाँ पे आ गई हूँ छत पे तो ये गेहूँ धुला हुआ है, इन्होंने ही धोया है। तो तन्मय से मैंने मंगाया है अभी छत पे। आटा जो है ना अभी ख़त्म होने वाला है और अब जो है पूजा वगैरह आ रहे हैं नज़दीक में तो फिर साफ़ आटे की ज़रूरत पड़ती है। तो वही धूप निकली थी आज अच्छी तो गेहूँ धुल गया है तो इसी को बस फैला रही हूँ। और ना अभी जो है ये आ, मेरे फ़ोन के कैमरे में ना थोड़ी सी गड़बड़ी कुछ हो गई है मैंने ध्यान नहीं दिया। तो हल्का सा धुंधला जैसा आ रहा होगा तो बहुत मतलब क्लियर नहीं आ रहा। मैंने भी बाद में ही देखा जो है कि जो है अच्छा नहीं आ रहा है क्वालिटी थोड़ी सी मतलब धुंधली सी। तो हुआ क्या था ना कि बस कैमरे पे हल्का सा मतलब उसको बाद में मैंने पोछा तो वो ठीक हो गया। तो बस यहाँ पे फैला दे रही हूँ और ये ना तुरंत मैंने इसलिए किया कि धूप जो है ना वही है, देखिए धूप छाँ हो रही है मतलब धूप भी हो रही है और फिर तुरंत बादल जैसा भी हो जा रहा है। तो बस इसलिए जल्दी जल्दी फैला दिया कि जितना भी सूख जाएगा। और एक बार ही अगर अच्छे से सूख जाता है ना तो फिर मतलब धूप नहीं भी रहती है तो भी हम पंखे वगैरह के नीचे डाल दें मतलब ख़राब नहीं होता। और भीगे पे ही अगर ये अच्छे से नहीं सूखा ना तो फिर अगर बारिश हो गई या धूप एकदम ख़त्म हो गई तो ये ख़राब हो जाएगा। तो बस ऊपर गेहूँ फैलाने के बाद यहाँ ये छत पे देखिए कितनी गंदगी हो रखी है, वही गेहूँ धुलते समय पूरा मिट्टी मिट्टी हो गया। तो इन्होंने साफ़ तो किया था लेकिन अच्छे से साफ़ नहीं हुआ है। तो बस इसको भी तुरंत आ गई हूँ कि धूप ज़्यादा हो जाएगा, इधर भी आ जाएगा। तो अभी उधर का सारा काम बाकी अभी मैंने मतलब चाय वगैरह भी दोबारा जो मैं पीती हूँ वो सब कुछ नहीं किया है, सिर्फ जो है पूजा करी कि पूजा पहले कर लेती हूँ, उसके बाद ये सारे काम निपटाने में लग गई कि उधर का अंदर का काम ना होता रहेगा, मतलब थोड़ा लेट भी होगा तो चलेगा। लेकिन ये बाहर वाले काम है ना, इतनी तेज़ धूप हो रही है और इतनी गर्मी हो रही है ना, बिल्कुल भी मतलब सावन चढ़े एक हफ्ते हो गया जो है, आज मंडे को ही पिछले सावन जो है चढ़ा था, एक हफ्ता हो गया, लेकिन बिल्कुल लग ही नहीं रहा है कि सावन का महीना है। होता है ना सावन में मतलब बारिश झमाझम वाली होती है, ठंडा मौसम रहता है, ऐसा कुछ भी नहीं है, बिल्कुल धूप तेज़ हो रही है और उमस गर्मी का तो पूछिए ही मत, सबकी हालत ख़राब है जो है। तो बस यहाँ पे पानी डाल के अच्छे से पूरा छत धो ले रही हूँ और इसी बहाने मतलब पूरे छत की ही धुलाई हो गई कि इधर तो गंदगी थी और उधर भी मुझे झाड़ू लगाना था। पहले झाड़ू लगा लेती हूँ उसके बाद सफाई करती हूँ ना तो सही रहता है। तो झाड़ू लगाने का काम शाम के टाइम ही हो पाता है, सुबह तो नहीं समय मिलता है, मतलब उधर का काम ख़त्म करने में वही है टाइम हो जाता है, तो फिर इधर धूप हो जाता है, तो इस वजह से मैं शाम को ही झाड़ू लगाती हूँ। तो शाम को झाड़ू लगा लेती हूँ तो फिर जो है कचरा वगैरह निकल जाता है, तो फिर धुलाई वाला काम कभी भी हो जाता है या बारिश भी होती है तो भी कोई दिक्कत नहीं रहती है। तो अभी पानी गिर गया था और गंदगी बहुत ज़्यादा थी तो मुझे तुरंत धोना पड़ा कि फिर इधर ही बाथरूम जाना होता है तो वही धूल पैरों में लगेगा, फिर बाथरूम में भी जाएगा, फिर उधर पूरे घर में जाएगा। तो इसको तुरंत साफ़ कर दिया तो अभी सही है जो है। तो बस अब इसके बाद जो है चलूँगी उधर का काम करने। तो पहले जो है नाश्ता करूँगी, कुछ थोड़ा रेस्ट करूँगी क्योंकि गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई ना कि वही चाय पीते पीते थोड़ा हवा वगैरह ले लूँगी, उसके बाद जो है आगे का काम स्टार्ट करूँगी। तो वही मतलब नाश्ता किया, भिंडी की सब्ज़ी ही जो तन्मय को दी थी, थोड़ी सी बची थी और रोटी आज खाई है। तो वो और चाय पिया है कि मतलब थोड़ा सा चाय पी लूँ जो है, थकान जैसे मतलब हो जाता है ना ऊपर नीचे इस तरह का ये सब काम हो गए ना गेहूँ वाले और छत की धुलाई वगैरह, तो उसमें थोड़ा सा मतलब ये गर्मी पसीना ये सब हो जाता है तो एक जर्सन जैसा लगता है। तो मतलब अब ठीक है। तो फिर बस आ गई हूँ किचन में, तो सबसे पहले जो है किचन को क्लीन किया और अभी भी देखिए जो है ये रोशनी गड़बड़ ही आ रही है। इसके बाद जो है सही हो जाएगा। इसके बाद मैंने देखा तो जब मैंने मतलब ये लगाया ना रिकॉर्डिंग वीडियो के लिए तो उस समय देखा मैंने साफ, इससे पहले मैंने ध्यान नहीं दिया, काम के चक्कर में ना ध्यान नहीं दिया कि वीडियो कैसा आ रहा है, बस काम करते जा रही थी और कैमरा लगाते जा रही थी। इसके बाद जब थोड़ा सा रिलैक्स हुई ना तो देखा तो जो है फिर मैंने साफ़ किया और अभी देखिए क्लियर एकदम हो गया है। तो किचन क्लीन करने के बाद तुरंत मैंने झाड़ू वगैरह भी लगा लिया, अभी पोछा नहीं लगाया है। तो सबसे पहले यहाँ पे जो बर्तन धुल के रखे हुए थे इनको ये बाहर ही बरामदे में मंजू आंटी रख देती हैं, वो मतलब धुल के वहाँ पे रख देती हैं। उसके बाद मेरा काम होता है वहाँ से या तो मैं बर्तन ले आती हूँ बारी बारी या फिर ये बास्केट ही, तो बास्केट ना कम बर्तन रहते हैं तो लेती आती हूँ, नहीं ज़्यादा रहते हैं ना तो कभी-कभी जैसे बर्तन ही उठा के वहाँ से एक दो बारी में ले आती हूँ और लगा देती हूँ। तो ये काम हो गया। उसके बाद अभी लगा ले रही हूँ पोछा। तो सारा काम कंप्लीट हो गया है। और इधर मैंने बरामदे में ना तीन चार जो गमले दिख रहे हैं पौधे वाले, ये आज ही ले आई हूँ, छत पे रखे हुए थे ना। और ये इंडोर प्लांट्स ही हैं और बहुत ही मतलब अच्छे पौधे हैं और बहुत महँगे हैं। इसमें से मतलब तीन तो काफ़ी महँगे हैं और एकदम गर्मी में बहुत ज़्यादा ख़राब हो गए थे। तो मैंने थोड़ा सा मतलब इनका केयर किया, गुड़ाई वगैरह की, खाद डाली, तो अभी इनकी ग्रोथ हो रही है। मुझे तो लगा था कहीं ख़राब ना हो जाए, तो अभी इनकी ग्रोथ हो रही है ना, तो अभी मैंने अंदर ला दिया कि क्या पता जो है धूप फिर से हो रही है तो कहीं फिर न ख़राब हो जाएं, तो अंदर मैं लेती आई। तो अभी ना कुछ दो में तो मतलब एक में तो एकदम जैसे मर गया था, लेकिन अब जाके एक एक पत्ती उसकी निकल रही है, अभी दिखाऊंगी आपको।
तो ये चारों मैंने अंदर रख दिया है कि बारिश वगैरह होगी तो बाहर रख दूँगी, नहीं तो ऐसे अंदर रहेगा। तो ये देखिए ये पत्तियाँ निकल रही हैं, ये ना ब्रोकन हार्ट का पौधा है और ये मतलब इसकी प्राइस जो है ना तीन सौ चार सौ रुपये के मतलब पौधा ये मिलता है तीन सौ चार सौ का शायद। तो ये मर जाता ना तो मुझे बड़ी तकलीफ़ होती कि इतने महंगे महंगे पौधे लाओ लगाओ और उसके बाद जब ख़राब हो जाते हैं ना तो बहुत कष्ट होता है। यहाँ पे ये रबर प्लांट है, तो ये सब बाहर ही रखे थे और अभी जो है झाड़ू से छत धोने के चक्कर में ना पूरा जो है छींटे जो है पड़ गए हैं, तो इसको मैं बाद में साफ़ करूँगी। और ये है फेलोडेंड्रोन इसको बोला जाता है, ये भी बहुत महंगा है, ये भी आप नर्सरी में जो है तीन सौ चार सौ तक मिलता है। मतलब तीन पौधे तो काफ़ी महंगे हैं, मनी प्लांट थोड़ा ग्रीन वाला सस्ता मिलता है। तो बस पोछा वगैरह लगाने के बाद मैं चली गई थी कपड़े धोने। ज़्यादा कपड़े नहीं थे, हाथ से ही धोए हैं। तो दो चार रहते हैं ना तो आजकल हाथ से ही धो देती हूँ, जिस दिन ज़्यादा रहते हैं उस दिन मशीन लगाती हूँ। और कपड़ों का भी ऐसा है कि जैसे ब्लैक कलर के पैंट हो गए, इनको मैं मशीन में नहीं डालती हूँ, या कुछ जो है कलर छोड़ने वाले हो गए, तो इस तरह का रहता है ना, तो फिर ये होता है कि कौन एक दो के लिए जाएगा जो है मशीन लगाने, इससे बढ़िया है कि हाथ से ही धो दो। तो वो सब धुल के और जो कल के सूखे हुए कपड़े थे इनको लेते आई, तो यहाँ पे मोड़ के तुरंत के तुरंत इसको लगा भी दे रही हूँ। तो अभी जो है सुबह का मेरा सारा काम जो है ख़त्म हो गया है। अब इसके बाद ना मतलब रेस्ट करना है या मैं कोई एक्स्ट्रा काम एडिटिंग वगैरह थोड़ा बहुत रेस्ट करती हूँ, आधे घंटे एक घंटे, उसके बाद ही एडिटिंग वगैरह करती हूँ। तो बस अभी ये शाम का टाइम है और यहाँ पे अभी गेहूँ उठा ले रही हूँ। तो पूरा दिन भर धूप अच्छे से लग गया और सूख भी गया है, तो मतलब अब ये टेंशन नहीं है कि ख़राब हो जाएगा। धोने थे इसको गर्मी में ही, लेकिन उस टाइम पे मैं फिर मायके चली गई दस दिन के लिए और इधर उधर में ना रह गया जो है। मैं कह भी रही थी इनसे बहुत पहले से ही कि निकाल दीजिए, धुल दिया जाए, लेकिन ये भी थोड़ा सा लापरवाही कर गए कि चलो धुला जाएगा धुला जाएगा। ऐसे में जो है ना बारिश का मौसम आ गया, नहीं तो गर्मी में ही धुल के रख दिया जाता है ना, तो इस समय जो है दिक्कत नहीं होती। अभी तो है कि डालने के बाद ना दिन भर पूरा चेक करना पड़ता है, निश्चिंत होके हम सो नहीं सकते कि कब बारिश आ जाए, कोई ठिकाना नहीं है। तो ये रख दिया है, ये आएंगे तो अभी उठा के रखेंगे। और उसके बाद यहाँ पे अभी टाइम है, मतलब फ्री टाइम था, कुछ काम नहीं था, तो बस लहसुन लेके बैठ गई हूँ कि इसको ही छील लेती हूँ, ख़त्म भी हो गया है। तो एक दिन छील लेती हूँ ना, तो मतलब दो तीन दिन के लिए, या कभी ज़्यादा टाइम रहता है तो चार पाँच दिन भी चल जाता है मेरा। तो वही है, थोड़ा सा ज़्यादा मैं इस्तेमाल करती हूँ, नहीं तो एक कटोरी भर के एक बाउल जैसे एक रखा हुआ है मैंने, उसमें भर के तो फिर उसको कांच वाले जार में या एक प्लास्टिक का डब्बा है उसमें भर के रख देती हूँ, तो फ्रिज में रख देती हूँ, तो फिर चलता है।
तो बस इसके बाद रात के खाने की तैयारी होगी। अभी दिया बत्ती का टाइम नहीं हुआ है तो वो भी मैं करूँगी। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। ब्लॉग आज का अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.